यदि आपके घर का कोई भी डिवाइस अगर रिपेयर के लिए जाता होगा तो शायद आप लोगों ने उस डिवाइस के पीसीबी बोर्ड को ज़रूर देखा होगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हो कि मेरे पास एक एसएमपीएस का पीसीबी बोर्ड है। इसके अलावा मेरे पास कुछ और भी डिवाइस के पीसीबी बोर्ड हैं और मैंने यह नोटिस किया जितने भी डिवाइस थे उन सभी डिवाइस का जो पीसीबी बोर्ड था उनमें लगे कंपोनेंट अधिकतर कंपोनेंट पैसिव कंपोनेंट था। तो आज एक ऐसे ही पैसिव कंपोनेंट को आज हम लोग समझेंगे, जिसका नाम है Capacitor. अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। अगर आप लोग एक स्टूडेंट हो तो आप लोग इस वीडियो को एक टॉपिक के रूप में समझिएगा और इस टॉपिक का नाम होगा DC through RC circuit. सबसे पहले RC Circuit का स्कीमेटिक डायग्राम को ड्रा करेंगे और इस सर्किट को इंस्टॉल करने के लिए हमें पुश और पुल स्विच की आवश्यकता पड़ेगी और साथ ही साथ रेजिस्टेंस और Capacitor की भी हमें आवश्यकता पड़ेगी। और सर्किट में लगा स्विच जब उसको पुश करेंगे तब वह Capacitor के लिए CHARGING कंडीशन होगा और जब पुल करेंगे तो वह Capacitor के लिए DISCHARGING कंडीशन होगा। अब इस सर्किट को ब्रेडबोर्ड पर इंस्टॉल करेंगे और अब हम लोग इस सर्किट का जो आउटपुट Wave form होगा वह किस रूप में होगा उसको हम लोग जानेंगे। तो आउटपुट वेव को देखने के लिए मैंने एक ऑसिलोस्कोप का प्रयोग किया है। जब स्विच को पुश किया गया तो Capacitor CHARGING कंडीशन में चला गया और जब पुल किया गया तो Capacitor DISCHARGING कंडीशन में चला गया। और अब आप लोग Capacitor का CHARGING और DISCHARGING कंडीशन ऑसिलोस्कोप पर बहुत ही आसानी से देख पा रहे होंगे। ये जो Wave form है वो Capacitor का CHARGING और DISCHARGING Wave form है। Wave form को देखकर आप लोगों को यह पता चल चुका होगा कि सर्किट में ट्रांजिएंट उपस्थित है। अब हम लोग आगे यह जानेंगे कि Capacitor में कितने समय पर कितना Voltage या कितना करंट स्टोर हो रहा है। रेजिस्टेंस और Capacitor सीरीज में है तो इस वजह से इनका जो Voltage होगा वह डिफरेंट डिफरेंट होगा, वी आर और वी सी। तो अब हम लोग स्विच को कनेक्ट करेंगे, जिस वजह से सर्किट में करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा और यह करंट I C है। तो अब Capacitor अपने आप को चार्ज करना शुरू करेगा और यह कंडीशन CHARGING कंडीशन कहलाएगा। तो Capacitor के CHARGING होने का एक फार्मूला है, आप लोग उसको जानते भी होंगे, V C equal to V bracket में वन माइनस ई पे power minus T upon lambda bracket close. और कैपिटल वी क्या है? सर्किट का Voltage सप्लाई। और आप लोग ध्यान रखिएगा जो सप्लाई है वह DC सप्लाई है। रेजिस्टेंस के थ्रू Voltage कितना होगा तो देखिए V R equal to minus V E power minus T upon lambda. फिर इसके बाद आई सी का भी फार्मूला देख लीजिए।
ओह, रुकिए, कहीं कुछ गलतियाँ हो रही हैं। बुक में इसका कोई फार्मूला तो नहीं है, लेकिन हाँ इसका Wave form दे रखा है। आप इस Wave form को समझिए। जब Capacitor चार्ज होता है तो उस कंडीशन में वी आर की वैल्यू पॉजिटिव हाफ साइकिल होता है। तो आप लोग इस फार्मूले से माइनस को हटा दीजिए। तो I C equal to I M E पे power minus T upon lambda. I M यानी मैक्सिमम Current. वी सी और वी आर के फार्मूले में मैंने Voltage सोर्स को कैपिटल वी से डिनोट किया है। क्या इसे हम लोग वी एम से डिनोट कर सकते हैं? वी एम अर्थात मैक्सिमम Voltage. जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं, पर कैसे? यह बातें आपको पता है कि जो सप्लाई Voltage है वह DC है, तो DC का R M S value, average value और वी मैक्स, और ये तीनों ही DC के केस में इक्वल होते हैं। और आपको यह पता होगा कि Voltage सोर्स इन्हीं तीनों में से कोई एक होगा। और अब हम लोग इस फार्मूले के माध्यम से Capacitor के CHARGING कंडीशन को थियोरेटिकली Wave form के माध्यम से हम लोग इसको समझेंगे। जैसा कि आप लोगों ने ऑसिलोस्कोप पर Capacitor के CHARGING कंडीशन को देखा था, ठीक वैसा ही एक वेव डायग्राम को हम लोग बनाएंगे। मैक्सिमम Voltage और ये लेमडा, आगे मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा। और यह जो क्षैतिज लाइन है इसको हम लोग डिनोट करेंगे टाइम से, और जो ऊर्ध्वाधर लाइन है उसको हम लोग Voltage से डिनोट करेंगे। और अब देखिए टाउ को हम लोग टाउ या लेमडा जो इच्छा हो वही बोलिए। और अब लेमडा को समझिए। लेमडा को टाइम कांस्टेंट भी कहा जाता है। Lambda equal to R into C, R for resistance और सी फॉर Capacitor. जो मैंने ब्रेडबोर्ड पर Capacitor का यूज किया था उसकी वैल्यू को फाइंड कर लीजिए। तो उसके लिए मैंने एक एल सी आर मीटर का यूज किया है। यहाँ से हम लोग Capacitor की वैल्यू को फाइंड कर पाएंगे। तो इसकी वैल्यू क्या आई, 362। वैल्यू को पुट किया, ध्यान दीजिएगा ये micro farad में होता है, इसलिए ten to the power minus six. अब रेजिस्टेंस को भी फाइंड कर लीजिए। तो अप्रॉक्सीमेट 1 kilo ohm का रेजिस्टेंस है। तो लेमडा को फाइंड कीजिए।
कितना आया? पॉइंट थ्री सिक्स टू सेकेंड। या फिर आप लोग इसको millisecond में भी चेंज कर लीजिए, 362 millisecond, अर्थात लेमडा समय से संबंधित है। तो एक लेमडा में Capacitor कितना चार्ज होगा? मेरे कहने का अर्थ यह है तीन सौ बासठ millisecond में Capacitor कितना चार्ज होगा। तो इसका आंसर यह है, मैक्सिमम Voltage का 63.2% ही चार्ज होगा। लेकिन इसके लिए भी एक कंडीशन है, अगर टाइम और कांस्टेंट टाइम इक्वल होगा तो उस कंडीशन में Capacitor में चार्ज Voltage मैक्सिमम Voltage का 63.2% Voltage होगा। जैसा कि आपको ऑसिलोस्कोप में दिखाया जा रहा है, तीन सौ बासठ millisecond में Capacitor तिरसठ दशमलव दो परसेंट तक चार्ज हो जाएगा। और ये आया कहाँ से? तो फार्मूले को देखिए, जब टी और लेमडा इक्वल हो। और अब वीसी को फाइंड कीजिए तो देखिए वैल्यू हमें क्या मिला, 0.632। और अब इसको चेंज कीजिए परसेंटेज में, तो कितना आया, 63.2%। ये कहाँ से आया यह बात आपको समझ में आ गई होगी। तो V C equal to V M zero point six three two, लेकिन कब? जब t equal to lambda होगा तब। और इसी तरह से t equal to two lambda पर भी Capacitor मैक्सिमम Voltage का कितना परसेंट चार्ज होगा, तो आप लोग इसको भी फाइंड कर लीजिए, पॉइंट एट सिक्स फोर, यानी मैक्सिमम Voltage का छियासी परसेंट तक चार्ज हो जाएगा। और इसी तरह से t equal to three lambda पर भी देखेंगे तो हमें वैल्यू क्या मिली, पॉइंट नाइन फाइव जीरो, अर्थात मैक्सिमम Voltage का पंचानवे परसेंट तक Capacitor चार्ज होगा। और आगे डिफरेंट डिफरेंट टाइम पर वैल्यू को आप लोग फाइंड कर सकते हैं। अगर तीनों ही समय का एनालिसिस किया जाए तो आप यह जानोगे लेमडा समय में Voltage बहुत तेज़ी से बिल्डअप हुआ और टू लेमडा समय में Voltage तिरसठ से केवल छियासी परसेंट तक ही Voltage बिल्डअप हुआ। यह Capacitor का काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसलिए आप लोग इसको ध्यान रखिए। और Capacitor में आवेश के लिए भी सेम यही प्रक्रिया होती है, अर्थात Capacitor में अधिकतम चार्ज स्टोर करने की क्षमता का केवल तिरसठ परसेंट का ही चार्ज केवल स्टोर करेगा। तो अगर आप लोगों को एक लेमडा पर चार्ज को फाइंड करना है तो small q equal to zero point six three two into capital Q. अब Current के Wave form को समझा जाए तो उसके लिए मुझे ऑसिलोस्कोप पर Current के वेव को दिखाना पड़ेगा। Current के वेव को दिखाने के लिए जिस इंस्ट्रूमेंट की आवश्यकता पड़ेगी वो फिलहाल मेरे पास अभी है नहीं। एक तरीका है, अगर वी आर के Wave form को पता कर लिया जाए तो जैसा Wave form we are का होगा सेम वैसा ही Current आई सी का भी Wave form होगा।
कैसे? आपको पता होगा कि प्योर रेजिस्टिव के केस में करंट और Voltage एक ही फेज में होते हैं, इस वजह से दोनों का Wave form एक जैसा ही होगा। ध्यान दीजिएगा, मैंने बोला है Wave form, ना कि वैल्यू। तो यह जो Wave form है यह Capacitor के CHARGING कंडीशन का करंट का Wave form है। तो करंट का Wave form कुछ ऐसा ही होगा और ये आई मैक्स और ये एक लेमडा में कितना करंट को बिल्डअप करेगा, तो फार्मूले के माध्यम से हम लोग इसको समझेंगे। तो फार्मूला आपके सामने है और टी की वैल्यू को रखिए। टी की वैल्यू क्या है? एक लेमडा। वैल्यू क्या मिला हमको? पॉइंट थ्री सिक्स सेवन, अर्थात Capacitor एक टाउ में मैक्सिमम करंट का 37.8% ही अपने अंदर करंट को बिल्डअप करेगा। ओह सॉरी, 36.8% ही अपने अंदर करंट को बिल्डअप करेगा। यह वेव वीसी और यह वेव आईसी। और अब ऐसे ही t equal to two lambda पर करंट को फाइंड करेंगे तो वैल्यू हमको मिली 0.135, अर्थात आई मैक्स का 13.5%। तो एक टाउ पर I C equal to I M zero point one three five. और अब तक हम लोगों ने क्या सीखा इसके पूरे समरी को हम लोग देखेंगे। Capacitor के थ्रू जो Voltage और करंट हमको मिला I C equal to point three seven eight I M और V C equal to point six three two V M. यह वैल्यू Capacitor में बहुत तेज़ी से बिल्डअप होता है। कितना तेज़ी से? तो जो समय होगा वह एक लेमडा के बराबर होगा। आगे Capacitor का DISCHARGING कंडीशन क्या होगा इसको हम लोग समझेंगे। तो सबसे पहले सर्किट से CHARGING स्विच को डिस्कनेक्ट करेंगे और DISCHARGING लूप से सर्किट को कनेक्ट करेंगे और Capacitor के DISCHARGING का Wave form ऑसिलोस्कोप पर देख सकते हैं। अब इसको थियोरेटिकली हम लोग समझेंगे। DISCHARGING कंडीशन में Capacitor Current या Voltage को रिलीज करता है, तो एक लेमडा में Capacitor Voltage या करंट को कितना रिलीज करेगा? तो आपको जो किताबों में फार्मूला गिवन होता है वह Capacitor के DISCHARGING कंडीशन का रिमेनिंग Voltage होता है। तो मैं आपको इस किताब के फार्मूले के माध्यम से समझाऊंगा। V C equal to V M E पे power minus T upon lambda. तो अब आगे टी इक्वल टू लेमडा पर Capacitor के DISCHARGING के दौरान कितना Voltage रिमेनिंग रहेगा, तो इसको हम लोग फाइंड करेंगे। तो वैल्यू आई पॉइंट थ्री सिक्स सेवन। तो एक लेमडा पर रिमेनिंग Voltage कितना आया? V C equal to V M zero point three six seven. और इसी तरीके से आप लोग t equal to two lambda पर भी वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं। और current I C equal to minus I M E पे power minus T upon lambda. ये Capacitor का रिमेनिंग करंट है। अभी मैं आपको आगे रिमेनिंग Voltage और रिमेनिंग करंट के बारे में समझाऊंगा। जैसा कि करंट आपको दिख रहा है निगेटिव में है, तो हमें करंट को दिखाने के लिए ऊर्ध्वाधर निगेटिव लाइन खींचना पड़ेगा।
ऑसिलोस्कोप में Capacitor के DISCHARGING कंडीशन को वी आर के रूप में दिखाया गया है और यही वी आर का वेव डायग्राम डिस्चार्ज Capacitor के करंट का Wave form होगा, जैसा कि मैंने आपको पीछे बताया था। अब हम लोग थियोरेटिकली करंट के Wave form को समझेंगे। ये लाइन करंट को भी रिप्रेजेंट करेगा, ये I max लेकिन निगेटिव में। तो एक लेमडा में कितना रिमेनिंग करंट होगा, तो वैल्यू को फाइंड करेंगे। तो वैल्यू आया 0.367। तो remaining current I C equal to minus I M zero point three six seven. और अब समझिए रिमेनिंग Voltage. मैक्सिमम Voltage से जितना Voltage रिलीज हुआ और ये जितना Voltage बचा, और यही क्या होगा, रिमेनिंग Voltage. और वैसे ही I max से जितना करंट रिलीज होगा और जो करंट बच जाएगा वही क्या होगा, रिमेनिंग करंट। और ये सब प्रोसेस एक लेमडा के टाइम में होगा। अगर आप लोग एक बार और Capacitor को चार्ज करोगे तो Capacitor में Voltage यहाँ से बिल्डअप होना शुरू होगा। Capacitor में DISCHARGING के दौरान वी आर का रिमेनिंग Voltage कितना होगा, V R equal to minus V E पे power minus T upon lambda. आप लोग वी की जगह पर वी मैक्स भी लिख सकते हो। और वी आर का charging और DISCHARGING वेव डायग्राम आप लोग ऑसिलोस्कोप पर एक बार फिर से देख लीजिए। और ये Capacitor का charging कंडीशन और ये DISCHARGING कंडीशन। इन सभी वेव डायग्राम को हमने सीखा। अगर थोड़ी बहुत कमियां रह गई होगी तो एक प्रॉब्लम के माध्यम से उन कमियों को दूर करेंगे। ये एक स्क्वायर वेव है और मैंने टाइम वही लिया जो लेमडा की वैल्यू है, और ये 0 से 362 millisecond ऑन टाइम होगा, अर्थात इस समय क्या होगा, Capacitor चार्ज होगा। 362 से 724 millisecond तक ऑफ टाइम है, अर्थात इस समय Capacitor डिस्चार्ज होगा, और ऐसे ही आगे तक। ऑन और ऑफ टाइम क्या है, इक्वल है, कितना है, 362, और यही टाइम लेमडा का भी है, अर्थात टाइम और टाइम कांस्टेंट क्या है, इक्वल है। तो सबसे पहले वीसी को फाइंड कीजिए और यह कंडीशन क्या होगा, charging कंडीशन। तो Capacitor के charging के लिए वीसी क्या होगा, मैक्सिमम Voltage का 63%, लेकिन कब, जब t इक्वल टू लेमडा होगा तब। तो वीसी बराबर 0.63 इंटू वी एम। तो सप्लाई Voltage मान लीजिए 9 वोल्ट, और यही क्या होगा, वी एम। तो वैल्यू को फाइंड कीजिए, तो वैल्यू हमको मिला 5.688। तो Capacitor यहाँ तक चार्ज होगा एक लेमडा में। Capacitor 5.6 वोल्ट तक चार्ज हो चुका है। तो Capacitor जब डिस्चार्ज होगा तो वह CHARGING Voltage को ही डिस्चार्ज करेगा और CHARGING Voltage कितना है 5.688। और अब यही वैल्यू DISCHARGING के केस में मैक्सिमम Voltage होगा। तो DISCHARGING के केस में VC की वैल्यू क्या होगी, तो इसको फाइंड कीजिए। तो वैल्यू क्या हमको मिला 2.05 वोल्ट। तो ये DISCHARGING कर्व। और अब Capacitor को चार्ज किया जाए। अब थोड़ा अलग केस होगा, जब T और लेमडा बराबर हो तो उस कंडीशन में VC equal to V M into zero point six three two, लेकिन Capacitor में ऑलरेडी 2.05 वोल्ट उपस्थित है, तो बस कुछ करना है नहीं, मैक्सिमम Voltage में से 2.05 वोल्ट को घटा दीजिए और CHARGING कंडीशन के लिए 63% से मल्टीप्लाई कर दीजिए, अर्थात 0.63 से मल्टीप्लाई कीजिए। तो ये जो वैल्यू आएगी वह केवल CHARGING कंडीशन का होगा और हमको तो पूरी वैल्यू चाहिए, तो जो हमने इतना Voltage छोड़ दिया था उसको भी ऐड कर देंगे। और अब जो वैल्यू आएगी वह वैल्यू 724 से लेकर के 1086 millisecond तक का होगा। तो वैल्यू हमको मिला 6.428 वोल्ट और उसी टाइम कांस्टेंट में। और अब आप लोग इस वेव डायग्राम को देखिए और हमको कमेंट बॉक्स में बताइए वी आर और आई सी की वैल्यू क्या होगी। और RC Circuit में, sorry DC through RC Circuit, और ध्यान दीजिएगा ये केवल Dc के लिए है ना कि एसी के लिए। आने वाले वीडियो में हम लोग आरएल सर्किट के बारे में चर्चा करेंगे। चलिए धन्यवाद। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दूसरों से भी करवाइए, और लाइक तो आप लोग कर दिए होंगे, और शेयर करना ना भूलिएगा।